हेलो दोस्तों, मैं prashant आप सभी का अपने YouTube channel equity2commodity में स्वागत करता हूं। तो आज मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूं कि कैसे और कहां पे आपको STOPLOSS का इस्तेमाल करना। बहुत सारे लोग पोजीशंस तो सही लेते हैं, STRATEGY सही इस्तेमाल करते हैं, टेक्निक सही इस्तेमाल करते हैं, लेकिन वो STOPLOSS गलत जगह पे ले लेते हैं, जिसके कारण से उनका ओवरऑल ट्रेड रिस्क में आ जाता है और उनका STOPLOSS हिट हो जाता है। सारा कुछ सही करने के बावजूद भी उनको एसएल हिट होने के कारण से नुकसान उठाना पड़ता है। तो एसएल का प्लेसमेंट भी बहुत ज़रूरी है। अगर आप सारा कुछ सही करेंगे और STOPLOSS का प्लेसमेंट सही जगह पे नहीं रखेंगे तो अल्टीमेटली आपको लॉस ही होगा। इसलिए STOPLOSS का प्लेसमेंट भी बहुत ज़रूरी है। और इस वीडियो में आपको यही चीज़ बताने जा रहा हूँ कि आपको कब किस पर्टिकुलर जगह पे STOPLOSS का इस्तेमाल करना है, कहाँ पे आपको STOPLOSS लगाना चाहिए अलग-अलग मार्केट सिचुएशन में, अलग-अलग STRATEGY ऑफ ट्रेडिंग में। तो कई बार आपने देखा होगा कि जब आप बाई करते हो, किसी पर्टिकुलर पॉइंट पे STOPLOSS लगाते हो, मार्केट आपका नीचे आता है और आपके एसएल को हिट करता है और उसके बाद हिट करने के बाद वापस से ऊपर चले जाता है। आपको यहाँ पे कई बार लगता है कि मार्केट नीचे आया सिर्फ मेरा STOPLOSS हिट करने के लिए, लेकिन ऐसा नहीं है। मार्केट नीचे आता है मूवमेंट के कारण और जनरली लोग गलत जगह पे STOPLOSS लगाते हैं, जिसके कारण से उनका एसएल हिट होता है और जिसके कारण से उनको नुकसान उठाना पड़ता है। सिमिलरली अगर आप ऊपर में सेल करते हो तो कई बार देखा होगा कि प्राइस आपका ऊपर गया है और जस्ट एसएल को हिट किया है और उसके बाद फिर से प्राइस आपका नीचे गिरना स्टार्ट हो गया है। यानी जहां पे आप प्रॉफिट बना सकते थे वहां पे आपका पहले इसने एसएल हिट कर दिया, फिर आपका प्राइस नीचे साइड की तरफ आया। ये इसलिए होता है क्योंकि आपने एसएल सही जगह पे नहीं लगाया है। तो सही जगह पे STOPLOSS हम कैसे लगाएंगे वो मैं आपको इस वीडियो में एक्सप्लेन कर रहा हूँ। तो उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपको पसंद आएगा और इस वीडियो में आप लास्ट तक बने रहे क्योंकि ये बहुत क्रूशियल पॉइंट है। तो सबसे पहले यहाँ पे हम चार्ट पे आ गए और देख सकते हैं ये आपका डेली चार्ट है। अब डेली चार्ट में हम आपको बताने जा रहे हैं कि कैसे आप ट्रेंड लाइन के बेसिस पे, बहुत सारे लोग क्या करते हैं ट्रेंड लाइन ड्रॉ करते हैं और उसके बेसिस पे ब्रेकआउट आइडेंटिफाई करते हैं, और हम लोग भी कई बार ऐसा ही करते हैं। तो ट्रेंड लाइन के बेसिस पे जो ब्रेकआउट आप आइडेंटिफाई करते हैं, जो ब्रेकआउट हमें देखने को मिलता है उस पर्टिकुलर पोजीशंस में हमें STOPLOSS कहाँ पे रखना चाहिए वो मैं आपको इस वीडियो में एक्सप्लेन करने जा रहा हूँ। तो चलिए सबसे पहले हमने यहाँ पे क्या किया देख सकते हैं, एक यहाँ पे आपका लो बनाया और एक यहाँ पे लो बनाया। इन दोनों लो को ज्वाइन करते हुए एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ किया है और ऊपर में आपका क्या फॉर्म हो रहा था, लोअर हाई पैटर्न का फॉर्मेशन हो रहा था। यहाँ पे हाई बना है, उससे नीचे यहाँ पे हाई बना है, मतलब ये लोअर हाई पैटर्न है। दोनों हाई को ज्वाइन करते हुए एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ किया है। उसके बाद क्या हो रहा, प्राइस आपका एक रेंज के बीच में ट्रेड कर, यानी दोनों लाइन, दोनों ट्रेंड लाइन के अंदर प्राइस ट्रेड कर रहा है, यानी प्राइस आपका एक रेंज बाउंड मूव पकड़ लिया, एक रेंज के बीच में ट्रेड कर रहा है।
अब इसके बाद क्या होता है, इसके बाद अब देखिए यहाँ पे क्या हुआ, प्राइस इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक करके ऊपर निकला, मतलब इस पर्टिकुलर जगह पे हमें क्या देखने को मिला है, यहाँ पे हमें ब्रेकआउट देखने को मिला है। अब इसके बेसिस पे क्या करोगे, यहाँ पे आप बाई साइड की तरफ एंट्री लोगे, मतलब यहाँ पे हम क्या करेंगे, बाई करेंगे। अब हमारा एसएल क्या होगा, यहाँ पे बहुत जरूरी है कि आपको STOPLOSS क्या रखना है। STOPLOSS हम यहाँ पे रखेंगे इस कैंडल के लोएस्ट पॉइंट या फिर इस कैंडल के लोएस्ट पॉइंट। जो प्रॉपर आपको STOPLOSS रखना है वो इस कैंडल के लोएस्ट पॉइंट को एज ए आपको STOPLOSS रखना है। तो अब यहाँ पे देखिए हमारा प्रॉपर STOPLOSS ये होगा। अब ये STOPLOSS क्यों होगा, देखिए प्राइस आपका एक रेंज के बीच में ट्रेड कर रहा है और जब भी हमें STOPLOSS रखना होगा इस रेंज के बीच में ही STOPLOSS होना चाहिए। अब यहाँ पे क्या हुआ, कैंडल इस रेंज के अंदर ओपन हुआ, उसके बाद ब्रेकआउट दिया। अगर हम इस कैंडल को ओमिट कर दें, अगर ये कैंडल का फॉर्मेशन नहीं होता, इसके बाद डायरेक्ट आपका ये कैंडल ओपन हो जाता, तो हमारा STOPLOSS क्या होता है, ये नहीं अगर गैप अप ओपन हुआ तो हमारा STOPLOSS क्या होता, उस कंडीशन में STOPLOSS इस कैंडल का जो लोएस्ट पॉइंट है ये हमारा STOPLOSS रहता है। यानी STOPLOSS जब भी रहेगा इस रेंज के अंदर ही रहेगा, चाहे मार्केट ओपन होके ब्रेकआउट कहीं पे भी दो, हम बाई कहीं पे करें, STOPLOSS इस रेंज के अंदर ही होगा। तो उससे प्रीवियस कैंडल का लोएस्ट पॉइंट होगा उसको हम एज ए STOPLOSS रखेंगे और इसके बाद यहाँ पे हम एंट्री लेंगे। उसके बाद देखेंगे कि अगर हमारा रिस्क रिवॉर्ड मेरे फेवर में है तो हम ट्रेड लेंगे, अदरवाइज हम ट्रेड छोड़ देंगे। लेकिन STOPLOSS के साथ यहाँ पे हम समझौता नहीं करेंगे। STOPLOSS जो प्रॉपर बनेगा इस रेंज के अंदर ही बनेगा। अगर कोई कैंडल इस रेंज के अंदर ओपन होकर फिर ब्रेकआउट दिया तो उसका लोएस्ट पॉइंट होगा, नहीं तो अगर कोई कैंडल गैप अप ओपन होता है तो उससे प्रीवियस कैंडल जो भी लाइन के अंदर है उसका लोएस्ट पॉइंट को हम एज ए STOPLOSS के रूप में रखेंगे। तो जब भी आप ट्रेंड लाइन के बेसिस पे करें, चाहे कोई भी पैटर्न हो, ये आपका सिमेट्रिकल ट्रायंगल पैटर्न है और इस तरह का असेंडिंग ट्रायंगुलर पैटर्न या फिर डिसेंडिंग ट्रायंगुलर पैटर्न या फिर पैरेलल चैनल पैटर्न, कोई भी पैटर्न हो तो STOPLOSS आपका पैटर्न के अंदर ही होना चाहिए। अगर गैप अप दिया तो उससे प्रीवियस कैंडल का लोएस्ट पॉइंट को STOPLOSS रखना है। यहाँ पे हम और भी एग्जाम्पल देखते हैं। अब यहाँ पे हम दूसरे एग्जाम्पल पे आते हैं। अब यहाँ पे भी क्या हुआ, आपका ये असेंडिंग ट्रायंगुलर पैटर्न का फॉर्मेशन किया, प्राइस आपका एक रेंज के बीच में आ गया। यहाँ पे हमने इस लोएस्ट पॉइंट को ज्वाइन करते हुए ट्रेंड लाइन ड्रॉ किया जो कि आपका हायर लो का फॉर्मेशन कर रहा है और ऊपर में आपका एक ये रेजिस्टेंस लाइन बनाया है। अब यहाँ पे क्या हुआ, प्राइस इस रेंज के अंदर ही ओपन हुआ और इसके बाद ब्रेकआउट दिया है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, इसके लोएस्ट पॉइंट को एज ए STOPLOSS के रूप में रखेंगे। आपको इस ट्रेंड लाइन के बेसिस पे भी या जहां पे रेजिस्टेंस लेवल है इसको भी एज ए STOPLOSS नहीं रखना है। क्यों नहीं रखना, देखिए प्राइस आपका ज़्यादा ऊपर नहीं गया, यहाँ से नीचे आया और इस लाइन को हिट किया। मतलब अगर आप STOPLOSS यहाँ पे रखेंगे तो आपके साथ यही होगा कि प्राइस नीचे आया, नीचे आके आपका STOPLOSS हिट किया, फिर आपका ऊपर गया है। तो यहाँ पे जो लोग STOPLOSS ये रखेंगे उनके साथ ऐसा ही होगा और उनको ऐसा ही लगेगा कि मार्केट नीचे आया सिर्फ मेरा STOPLOSS हिट करने के लिए। और उसके बाद देखिए प्राइस आपका ज़बरदस्त अपसाइड मूव दिखाया है।
और अच्छा खासा आपको प्रॉफिट मिलता हुआ दिखा। तो अगर आप STOPLOSS यहाँ पे रखेंगे तभी आपका एसएल हिट नहीं होगा, अदरवाइज आप STOPLOSS इस लाइन पे रखोगे तो आपका क्या होगा, एसएल यहाँ पे आपका हिट होता हुआ दिखेगा। इसलिए हमें प्रॉपर जगह पे STOPLOSS रखना बहुत जरूरी है। यहाँ पे हम STOPLOSS हिट होने से बचा दिए और उसके बाद हमें अच्छा खासा प्रॉफिट मिला, तो इसलिए प्रॉपर जगह पे STOPLOSS रखना बहुत जरूरी है, चाहे कोई भी पैटर्न हो। अब यहाँ पे देख लीजिए, ये पैटर्न अभी डेवलप ही हो रहा, ये पैटर्न अभी कंप्लीट नहीं हुआ, इसके बेसिस पर हमें ब्रेकआउट नहीं दिया है। अब यहां पे देखिए, अगर कोई भी कैंडल इस लाइन के अंदर ओपन होता है और फिर ब्रेकआउट देता है तो इस कैंडल का लोएस्ट पॉइंट मेरा एसएल के रूप में काम करता हुआ दिखेगा, ठीक है। लेकिन अगर कोई कैंडल यहां पे आपका क्या होता है, डायरेक्ट आपका गैप अप ओपन होता है, तो फिर हम STOPLOSS किसको रखेंगे, उससे प्रीवियस कैंडल का जो भी लोएस्ट पॉइंट होगा उसको यहाँ पे हम एसएल रखेंगे। अगर हम यहाँ पे नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन यानी फोर्थ ऑफ जुलाई को अगर ये आपका गैप अप ओपन होता है, ये कौन सा चार्ट है, ये आपका कोरोमंडल का ही डेली चार्ट है, तो अगर यहाँ पे गैप अप ओपन होता है तो फिर इस कैंडल का लोएस्ट पॉइंट एसएल के रूप में काम करेगा। अगर गैप अप नहीं होता या ब्रेकआउट देता या नहीं देता वो बाद की बात है, लेकिन अगर ब्रेकआउट दिया तो हम अलग-अलग सिचुएशन में अलग-अलग STOPLOSS रखेंगे। लेकिन हमारा STOPLOSS जब भी होगा, ये जो रेंज बनाया है, चाहे कोई भी पैटर्न हो, रेंज के अंदर ही हमारा STOPLOSS होना चाहिए। ना ही हम इस लाइन पे STOPLOSS रखेंगे, ना ही लोएस्ट पॉइंट पे, इसके बीच में ही हमारा STOPLOSS होना चाहिए। अगर यहाँ पे ये नीचे साइड की तरफ ब्रेकआउट देता है तो फिर भी इस लाइन के अंदर ही हमारा STOPLOSS होगा, यानी जो कैंडल नीचे साइड की तरफ ब्रेकआउट दे रहा, अगर इस लाइन के अंदर ओपन हो रहा तो उसका लोएस्ट पॉइंट, यानी तो उसे प्रीवियस कैंडल का लोएस्ट पॉइंट को हम एज अ STOPLOSS के रूप में रखेंगे। अगर नीचे साइड की तरफ ब्रेकआउट दे रहा तो किधर भी ब्रेकआउट दो, STOPLOSS मेरा रेंज के अंदर ही होगा। यहाँ पे और एग्जांपल बताता हूँ, दूसरे मेथड पे लेता हूँ। अब यहाँ पे देख लीजिए, मार्केट अगर आपका क्या होता है, गैप अप और गैप डाउन, अगर ये होता है तो इसमें हम STOPLOSS कहां पे सेट करेंगे। मैंने बोला था कि अलग-अलग सिचुएशन में आपको बता रहा हूं। सबसे पहले मैंने आपको पैटर्न के बेसिस बता दिया, अब आपको गैप अप और गैप डाउन मार्केट में बता रहा हूं। सबसे पहले यहां पे देखिए, मार्केट आपका गैप अप ओपन हुआ है। अगर आपका पहला 15 मिनट में जो भी हाई बनता है उस हाई को मार्क कर लेना, और उसके बाद अगला कैंडल अगर उस हाई को ब्रेक नहीं करता है, ये आपका 15 मिनट वाला टाइम फ्रेम है और इसमें आप इंट्राडे ट्रेडिंग भी कर सकते हैं। तो ये STRATEGY सिर्फ और सिर्फ इंट्राडे के लिए है। तो नेक्स्ट 15 मिनट वाला कैंडल अगर इसके हाईएस्ट पॉइंट को ब्रेक नहीं करता है तो उसके बाद आपको इसका हाईएस्ट पॉइंट और लोएस्ट पॉइंट मार्क कर लेना। अब हमें ब्रेकआउट कहीं भी देखने को मिल सकता है। अगर ब्रेकआउट ऊपर साइड की तरफ देखने को मिले तो इसका लोएस्ट पॉइंट एज एसएल के रूप में काम करेगा, यानी STOPLOSS के रूप में काम करेगा। अगर ब्रेकआउट हमें नीचे साइड की तरफ देखने को मिलता है तो इसका जो हाईएस्ट पॉइंट होगा वो यहाँ पे STOPLOSS के रूप में काम करेगा। अब यहाँ पे देखिए ब्रेकआउट हमें नीचे साइड की तरफ देखने को मिला है, इसका जो हाईएस्ट पॉइंट है इसको हमने एज ए STOPLOSS लिया। प्राइस आपका थोड़ा बहुत ऊपर गया है, अगर आप उससे प्रीवियस कैंडल इस कैंडल के हाईएस्ट पॉइंट को लेते हैं तो आपका क्या होगा, एसएल आपका हिट होगा और आपको लगेगा कि मार्केट सिर्फ ऊपर आया मेरा STOPLOSS हिट करने के लिए, उसके बाद मार्केट आपका नीचे साइड की तरफ गया और इंट्राडे में भी आपको अच्छा खासा प्रॉफिट दिया। इसलिए एसएल का प्लेसमेंट सही जगह पे होना चाहिए। अगर मार्केट आपका गैप अप या गैप डाउन हो रहा है तो आपको पहला कैंडल का हाईएस्ट और लोएस्ट पॉइंट मार्क कर लेना। अगर अगला 15 मिनट वाला कैंडल इसके हाईएस्ट या लोएस्ट पॉइंट को ब्रेक नहीं करता है तो फिर हम यहाँ पे ये STRATEGY इस्तेमाल करेंगे और उसके बाद जो भी ब्रेक होता है, जिस भी साइड पे हमें ब्रेकआउट देखने को मिलता है उसके अपोजिट हम एसएल रखेंगे। अब यहाँ पे भी देखिए, यहाँ पे भी मार्केट क्या हुआ आपका, मार्केट आपका गैप डाउन ओपन हुआ है। अब यहाँ पे क्या हुआ, मार्केट गैप डाउन ओपन हुआ, लेकिन ब्रेकआउट हमें कहाँ दिया, अपसाइड की तरफ ब्रेकआउट दिया, यानी कैंडल के हाईएस्ट पॉइंट को ब्रेक करके ऊपर निकला। तो हम STOPLOSS कहाँ रखेंगे, इसके लोएस्ट पॉइंट पे STOPLOSS रखेंगे और हमें यहाँ पे अच्छा खासा प्रॉफिट मिलता हुआ दिखा है। तो ये चीज़ क्लियर समझ में आ गया कि अगर गैप अप या गैप डाउन मार्केट होता है तो उस पार्टिकुलर सिचुएशन में हम STOPLOSS कहाँ पे रखेंगे, ये चीज़ आपको समझ में आ गया। अब यहाँ पे हम तीसरा सिचुएशन आपको बताते हैं कि हम कैंडल के बेसिस पे STOPLOSS कहाँ पे रखेंगे। अगर यहाँ पे हमें इनगल्फिंग बियरिश या फिर बुलिश कैंडल का फॉर्मेशन देखने को मिल रहा है तो उसके बेसिस पे हमारा STOPLOSS कहाँ पे होगा वो भी मैं आपको यहाँ पे एक्सप्लेन कर देता हूँ। अब यहाँ पे देखिए ये कौन सा कैंडल बना है, ये आपका बनाया है इनगल्फिंग बियरिश कैंडल। अब इनगल्फिंग बियरिश कैंडल या फिर बुलिश, कोई भी कैंडल हो, दोनों में STOPLOSS रखने का जो STRATEGY है, जो तरीका है वो सेम होगा। अब यहाँ पे भी हमें इसके लोएस्ट पॉइंट और हाईएस्ट पॉइंट को मार्क कर लेना। अब हम यहाँ पे बाई साइड की तरफ कब जाते हैं, आइदर इसके हाईएस्ट पॉइंट को ब्रेक करके प्राइस ऊपर जाएगा या फिर लोएस्ट पॉइंट को ब्रेक करके प्राइस नीचे जाएगा, तब हम यहाँ पे क्या करते हैं, बाई साइड या फिर सेल साइड की तरफ जाना प्रेफर करते हैं। तो अब यहाँ पे देखिए क्या हुआ, प्राइस यहाँ पे इसके हाईएस्ट पॉइंट को ब्रेक करके ऊपर निकला है, तो ये जो लोएस्ट पॉइंट होगा ये एसएल के रूप में काम करता हुआ दिखेगा, यानी ये पॉइंट मेरा एसएल होगा और यहाँ पे हम बाई साइड की तरफ एंट्री लेंगे। अगला कैंडल यहाँ पे लगभग आपको 70 टू 80 पॉइंट का अपसाइड मूव दिखाया और इस कैंडल में हमें स्ट्रेंथ नहीं देखने को मिला। तो यहाँ पे अगर आप प्रॉफिट बुक कर पाए तो ठीक है, नहीं तो आपको अगला कैंडल ओपन होते ही हट जाना है, क्योंकि ऊपर में टेल देखने को मिला wick at the top, that means to यहाँ पे सेलर्स मार्केट को कंट्रोल कर लिया। ये मैंने आपको कैंडलस्टिक स्ट्रेंथ में बताया था, और जब सेलर्स मार्केट कंट्रोल करता है मतलब मार्केट ऊपर नहीं जाएगा। अगर आपने बाई साइड की तरफ पोजीशंस लिया तो वहां से हट जाना, यानी यहाँ पे आपको इस लेवल पे एंट्री लेना और यहाँ पे एग्जिट करना, यानी थोड़ा बहुत आपको लगभग 20 से 30 पॉइंट का प्रॉफिट ही होगा, यहाँ पे आप नुकसान में नहीं रहेंगे, लेकिन आपको STOPLOSS का प्लेसमेंट यही रखना। उसके बाद हम और डिफरेंट एग्जाम्पल के थ्रू इसको समझते हैं।
अब यहाँ पे लग रहा होगा कि ये आपका इनगल्फिंग बियरिश कैंडल है, नहीं है। इनगल्फिंग बियरिश कैंडल का क्या तरीका होता है वो आपको समझना है। सबसे पहला आपको जबरदस्त ग्रीन या फिर रेड कैंडल होना चाहिए, बुलिश है तो ग्रीन कैंडल होना चाहिए। दूसरा, अगर बुलिश है तो दूसरा आपका रेड कैंडल होना चाहिए जिसका बॉडी साइज छोटा होना चाहिए, इसका बॉडी साइज बड़ा है इसलिए ये आपका इनगल्फिंग बुलिश कैंडल है ही नहीं, इनगल्फिंग बुलिश कैंडल पैटर्न नहीं है, इसलिए इसको हम नहीं छेड़ेंगे। अब ये वापस से हमें एक पैटर्न मिला है engulfing bearish candle. Engulfing bearish candle में रेड कैंडल होना चाहिए विथ लार्ज बॉडी, अगला आपका ग्रीन कैंडल होना चाहिए विथ स्मॉल बॉडी, अगला ग्रीन कैंडल है विथ स्मॉल बॉडी। तो यहाँ पे हाई को हमने मार्क कर लिया, लो को मार्क कर लिया। अब यहाँ पे ब्रेकआउट हमें अप साइड की तरफ देखने को मिला है, तो इसका जो लोएस्ट पॉइंट है ये हमारा एसएल के रूप में काम करेगा और इसने एसएल को हिट नहीं किया, प्राइस आपका all the way up side की तरफ निकला है। तो यहाँ पे आपने देख लिया कि अगर आपका इनगल्फिंग बियरिश या फिर बुलिश कैंडल हो तो आपको STOPLOSS का प्लेसमेंट कैसे करना है, और इस तरीके से अगर आप STOPLOSS का प्लेसमेंट करेंगे तो काफ़ी हद तक आप अपने ट्रेड को प्रॉफिटेबल बना सकते हैं। अब यहाँ पे देख लीजिए कभी-कभी क्या हुआ है, यहाँ पे आपका इनगल्फिंग बेयरिश कैंडल का फॉर्मेशन हुआ है, रेड कैंडल है, लार्ज बॉडी, उसके बाद अगला नेक्स्ट ग्रीन कैंडल है, स्मॉल बॉडी, लेकिन इसके बाद हमें ब्रेकआउट ही देखने को नहीं मिला, यानी किसी भी तरफ ब्रेकआउट ही नहीं दिया। जब ब्रेकआउट ही नहीं दिया, जब हमें एंट्री नहीं लेना है तो STOPLOSS का सवाल ही नहीं उठता है। लेकिन यहाँ पे भी इसके लोएस्ट पॉइंट और हाईएस्ट पॉइंट को मार्क कर लेना, ब्रेकआउट नीचे साइड की तरफ देगा तो ये एसएल होगा और ब्रेकआउट ऊपर साइड की तरफ देगा तो ये एसएल के रूप में काम करेगा। और यही एक STRATEGY तरीका है जिसमें हम इनगल्फिंग बुलिश और बेयरिश कैंडल में STOPLOSS लगा सकते हैं। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे क्या हुआ, ये आपका इनगल्फिंग बेयरिश कैंडल का फॉर्मेशन हुआ है और यहाँ पे ब्रेकआउट हमें नीचे साइड की तरफ देखने को मिला है। तो ये जो पॉइंट है ये हमारा एसएल के रूप में काम करेगा और प्राइस आपका ऑल the way नीचे साइड की तरफ गया और यहाँ पे हमें अच्छा खासा प्रॉफिट मिलता हुआ दिखा है। तो इस तरीके से आप STOPLOSS का इस्तेमाल कर सकते हैं। मैंने आपको डिफरेंट पैटर्न बताया। सबसे पहले आपको क्या बताया कि आप पैटर्न के बेसिस पे कैसे करोगे, पैटर्न के बाद कैंडलस्टिक के बेसिस पे यानी gap up gap down market होता है तब कैसे करोगे, और आपका इनगल्फिंग बुलिश और बेयरिश कैंडल का फॉर्मेशन होता है तो उस टाइम पे कैसे आप STOPLOSS का प्लेसमेंट करोगे। सो दैट्स ऑल फ्रेंड्स, उम्मीद करते हैं कि आपको STOPLOSS सेट करने का सही तरीका पता चल गया होगा, यानी किस पर्टिकुलर पोजीशंस पे हमें STOPLOSS रखना। मैंने आपको डिफरेंट डिफरेंट सिचुएशन में सारा प्रोसेस मैंने एक्सप्लेन किया है। यहाँ पे आपको थोड़ा बहुत अपना प्रेजेंस ऑफ माइंड भी इस्तेमाल करना पड़ेगा। अगर मार्केट सिचुएशन डिफिकल्ट हुआ तो यहाँ पे आपको एक और चीज़ देखना है, रिस्क रिवॉर्ड। अगर ये आपके फेवर में नहीं आता है तो फिर आपको ट्रेड नहीं लेना, लेकिन STOPLOSS के साथ ज़्यादा छेड़छाड़ नहीं करना। थोड़ा बहुत आप एडजस्टमेंट कर सकते हैं STOPLOSS के साथ, लेकिन ज़्यादा छेड़छाड़ नहीं करना। अगर आपके फेवर में रिस्क रिवॉर्ड रेशियो नहीं आ रहा है तो आप ट्रेडिंग अवॉइड कर दीजिए, जरूरी नहीं है ट्रेडिंग लेना ही है, लेकिन STOPLOSS में थोड़ा बहुत एडजस्टमेंट कर सकते हैं, ज़्यादा कुछ नहीं करना है।
बाकी आप चाहो तो ट्रेड ले सकते हो, नहीं तो ट्रेड अवॉइड भी कर सकते हो। सो उम्मीद करते हैं ये कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ गया होगा कि क्या सही जगह है STOPLOSS लगाने का और हमें किस पर्टिकुलर पोजीशंस पे STOPLOSS लगाना चाहिए। So that's all friends, video पसंद आया प्लीज़ वीडियो को लाइक करके इनकरेज कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।